नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुक्ता दीक्षित एस्ट्रोलॉजर। आज हम बात करेंगे सोमवार यानी कि छः नवंबर को जो है data क्या रह सकता है, और यह data जो है आपको एस्ट्रोलॉजी के बेस पर ही मैं ग्रह गणना के अनुसार बतला रही हूँ। जब आपका मार्केट बंद हुआ था उसी के अनुसार गणना करके। जैसा कि आप जानते ही हैं, हमारे कार्यालय से जन्म कुंडली, हस्तरेखा, रत्न वास्तु के साथ साथ Share Market की एस्ट्रोलॉजी में आप gold, silver, Nifty, Nifty bank, crude oil का दैनिक, वीकली और मंथली प्रिडिक्शन ले सकते हैं। इसमें आप लेवल्स जान सकते हैं, ग्रह योग कहाँ पर तेज़ी, कहाँ पर मंदी के योग बना सकते हैं, यह आप जान सकते हैं। लेकिन यह बात ध्यान में रखना ज़रूरी है कि सारी गणना एस्ट्रोलॉजी के बेस पर रहती हैं और जब भी आप मार्केट में काम करते हैं, मार्केट का रुख ज़रूर देखें, अपने स्वाविवेक का उपयोग ज़रूर करें, उसके बाद ही आप ज्योतिष की जानकारियों को देख सकते हैं। अब हम देखेंगे जैसा कि, और इस डिस्क्लेमर पढ़ना आपके लिए अति अनिवार्य है। जैसा कि आप जानते ही हैं कि मैंने शुक्रवार के मार्केट के लिए बतलाया था कि मार्केट में कुछ तेज़ी के योग ही देखने को मिलेंगे, तो आपका पूरा मार्केट जो रहा अप साइड ही देखने को हमको मिला था। अब इसी गणना के आधार पर यानी कि जो आपका मार्केट बंद हुआ था Nifty में उन्नीस हज़ार तीन सौ तीस, तो इसके अनुसार ग्रह गणना के अनुसार क्या स्थितियां बन सकती हैं कल के मार्केट के लिए, तो वह मैं आप लोगों को बतलाऊंगी। चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और जी हाँ दोस्तों, दिवाली का सीज़न है, आप व्यापार वृद्धि की पोटली, श्री यंत्र, कुबेर यंत्र आदि जो है यह हमारे कार्यालय से प्राण प्रतिष्ठित पूजित आप प्राप्त कर सकते हैं। और इसके साथ आप यदि अपनी जन्म पत्रिका दिखलाना चाहते हैं, बनवाना चाहते हैं, तो उसके लिए भी आप संपर्क कर सकते हैं। और यदि आप मार्केट में काम करते हैं, अधिक आपको लॉस हो रहा है, तो भी आप ग्रह योग से जान सकते हैं कि आपकी कुंडली में मार्केट से लाभ के योग हैं या नहीं हैं। यदि हानि के योग बने हुए हैं तो कदापि अपना पैसा व्यर्थ में ख़राब ना करें। तो जी हाँ दोस्तों, यह जानकारी भी आप ले सकते हैं। अब हम देखेंगे कि सोमवार के मार्केट के लिए ग्रह स्थितियाँ, उससे क्या स्थितियाँ बन रही हैं। जैसा कि मैंने Nifty Bank Nifty के प्रेडिक्शन का जो वीडियो बनाया था और rashiphal उसमें दिया गया था, वह भी आप लोगों ने देखा होगा। तो उसके अनुसार, तो ग्रह स्थिति के अनुसार जो स्थितियां बनी, यानी कि छः छः नवंबर को जो है सोमवार का दिन अश्लेषा नक्षत्र रहेगा, एक बजकर इक्कीस मिनट तक कर्क राशि का प्रभाव रहेगा। इसके बाद राशि परिवर्तन, नक्षत्र परिवर्तन होगा, यानी कि मघा नक्षत्र आ जाएगा, सिंह राशि का प्रभाव रहेगा। और इस प्रकार से विशाखा नक्षत्र में सूर्य भी जा रहे हैं। और शाम को चार बजे से वृश्चिक राशि में जो है बुध का भी गोचर हो जाएगा वृश्चिक राशि में। तो ऐसी स्थिति में जो है यह परिवर्तन होता है, यह मार्केट की दिशा को परिवर्तित करके रख देता है। तो यदि मैंने प्रेडिक्शन दिया है, मैंने प्रेडिक्शन जो दिया था Nifty Bank Nifty के लिए कि मार्केट में कुछ हमें डाउन के बाद कुछ सुधार की संभावना देखने को मिल सकती है। जी हाँ दोस्तों, तो अब हम इसी के आधार पर, ग्रह स्थिति के आधार पर जो स्थितियाँ बनी हुई हैं, क्योंकि चंद्रमा का राशि परिवर्तन हुआ है, कर्क से सिंह राशि में जाएंगे और इन सभी का प्रभाव हमको विशेष रूप से मार्केट पर देखने को मिलता है। दो नक्षत्रों का परिवर्तन है, दो राशियों का परिवर्तन है, तो मार्केट में बहुत ही सोच विचार के काम करने की आवश्यकता रहेगी। इसके साथ यदि हम एस्ट्रोलॉजी के बेस पे देखते हैं कि क्या data रह सकता है Nifty के लिए सबसे पहले, तो जी हाँ दोस्तों, जो बंद हुआ था मार्केट उसी के आधार पे, उसी की गणना के आधार पे एस्ट्रोलॉजी के बेस पे मैं आपको बतला रही हूँ। तो उन्नीस हज़ार जो है आपका दो सौ तीस पे आपका मार्केट बंद हुआ था, तो इसी की यदि हम गणना करते हैं तो यदि जो है सपोर्ट लेवल देखा जाएगा तो उन्नीस हज़ार जो है आपका दो सौ दो सौ जो है आपका दस, इसके साथ जो है इसके यदि और भी इससे डाउन देखा जाता है तो उन्नीस हज़ार एक सौ बीस और उन्नीस हज़ार तक ये सपोर्ट लेवल देखे जा सकते हैं Nifty के लिए। और इसके साथ यदि मार्केट अपसाइड देखने को यदि हमको मिलता है तो उन्नीस हज़ार दो सौ नब्बे और उन्नीस हज़ार तीन सौ सत्तर के आसपास मार्केट देखा जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, यह थे लेवल, सपोर्ट लेवल, यह रजिस्टेंस हो सकता है आपका। अब हम देखेंगे कि Bank Nifty जो आपका बंद हुआ था तिरालीस हज़ार जो है एक सौ अठारह पे ये बंद हुआ था, तो इसका सपोर्ट लेवल क्या हो सकता है। तो यदि हम सपोर्ट लेवल देखते हैं तो तिरालीस हज़ार जो है साठ हो सकता है, और यदि और डाउन जाता है तो बयालीस हज़ार सौ और बयालीस हज़ार आठ सौ जो है नब्बे तक देखा जा सकता है। इसके साथ यदि हम रेजिस्टेंस की बात करते हैं तो तेरे तिरालीस हज़ार जो है आपका तीन सौ नब्बे के आसपास देखा जा सकता है, और तिरालीस हज़ार पाँच सौ छियासी और तिरालीस हज़ार छः सौ दस के आसपास देखा जा सकता है। लेकिन यह लेवल्स या और जो रजिस्टेंस जो मैंने निकाले हैं यह एस्ट्रोलॉजी के बेस पर ही हैं, लेकिन जब आप मार्केट में काम करेंगे तो मार्केट के रुख को देखना आपके लिए अति अनिवार्य है, डिस्क्लेमर पढ़ना आपके लिए अति अनिवार्य है, और आपने स्वविवेक का उपयोग जरूर करें। इसके बाद ही आप ज्योतिष की जानकारियों को देख सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, वीडियो जानकारी अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार।